LM technical में आप सभी का स्वागत है। फाइनली आप लोगों के लिए एक और खुशखबरी निकल के आ चुकी है। उत्तर प्रदेश सिपाही होमगार्ड भर्ती 2024 ऑलरेडी जारी हो चुका है। इसका ऑफिशियली अपडेट आ चुका है, क्योंकि ऑफिशियली शॉर्ट नोटिस आपका जारी कर दिया है, जो कि मुख्यमंत्री के द्वारा खुद आपका यहाँ पे योगी मुख्यमंत्री, जो कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उनके थ्रू खुद जारी किया गया। ऑफिशियली अपडेट पे आप जाके ऐसे चेक करना भी चाहो तो हम टेलीग्राम पे भी प्रोवाइड कर देंगे। अभी आपको हम साइड में शॉर्ट स्क्रीन लगाकर पूरा डेटा पढ़कर भी बताएंगे। और आपको यहाँ पे हम जो बताने वाले हैं आज, इसमें टोटल पोस्ट बयालीस हजार है, भाग ए इक्कीस हजार, भाग बी बाईस इक्कीस हजार। कैसे होगी भर्ती, क्या है सिलेक्शन प्रोसेस, कौन कौन भर सकता है फॉर्म, कब होगा नोटिस फुल जारी, इसका हाइट कितना होना चाहिए, रनिंग आपका कितना होगा, एज कितना होना चाहिए और शिक्षा योग्यता आपका कितना होना चाहिए, जो कि इसमें कुछ में आपका यहाँ पे परिवर्तन किया गया। ए टू जेड आपको सारी जानकारी देंगे, पूरा डाउट आपका हम क्लियर कर देंगे। और जो आपका नोटिस शॉर्ट नोटिस जारी किया गया जो कि मुख्यमंत्री द्वारा खुद जारी किया गया है, कोई इसे अलग से नहीं निकाला, ये मुख्यमंत्री द्वारा खुद जारी किया गया है। उनके ऑफिशियल अगर आप ट्विटर चलाते होगे तो आप वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लीजिएगा, यूपी मुख्यमंत्री जी, तो आपको वहाँ पे उनका ऑफिशियल साइट मिल जाएगा जिसपे करोड़ों लोग फॉलोअर्स हैं। आप जाके वहां से भी इसका अपडेट पढ़ सकते हो, नहीं तो हम टेलीग्राम पर भी डाल देंगे। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप जाके ज्वाइन करके वहां से भी इसे पढ़ सकते हो। और पूरा बेसिक जानकारी हम आपको आज देंगे इस वीडियो में, वीडियो को पूरा देख के जाइएगा। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिएगा जरूर, चैनल पर नए होगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसे हम अपडेट आपको डेली अपडेट जॉब के बारे में देते रहते हैं। जो हम आपको समझाना चाहते हैं इसे समझना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि आप लोगों के पास अब टाइम नहीं है। जल्द ही आपका भर्ती जारी होने वाला है, इसका ऑफिशियली अपडेट आया, इसलिए हम आपको वीडियो बना के बता रहे हैं। कोई भी अपडेट आता है ऑलरेडी हम तुरंत आपको वीडियो बना के बता देते हैं। इससे पहले वीडियो आई अपडेट, जो नए अपडेट आया था इसका कि आपका परीक्षा होगा, शिक्षा योग्यता में बदलाव किया गया है, ऑफिशियली अपडेट आया था, ऑलरेडी हमने वीडियो बनाया था। बीस से तीस हजार कैंडिडेट वहाँ पे देखे भी हैं। सबसे ज़्यादा कमेंट भी था कि मुझे पूरा प्रोसेस बता दीजिए, तो वही हम आपको आज बताने जा रहे हैं। समझ के हुए जाइएगा, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं होगी, चार से पाँच मिनट होगी, ज़्यादा लंबी नहीं होगी, समझते हुए चलिएगा। यूपी होमगार्ड भर्ती सिपाही न्यू अपडेट 2024 ऑलरेडी इसका जारी हो चुका है। टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे बयालीस हजार आपका यहाँ पे टोटल पोस्ट आपका निकल कर आया है। अब ये आप शिक्षा योग्यता, सबसे बड़ी बात आती है शिक्षा योग्यता क्वालिफिकेशन आपका इसमें क्या रखा गया है। आगे आप समझ लीजिए, इसमें जो आपका दूसरा नोटिस इसमें जारी किया गया था तो उसमें बताया जा रहा है कि आपका टेंथ पास हटा दिया गया है, अब बारहवीं पास वाले यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अभी इसका कोई ऑफिशियली नोटिस नहीं आया है झारखंड के मतलब इसके तरफ से। जैसे कि झारखंड में आपका ऑफिशियली नोटिस जारी होता है तो पेपर कटिंग जारी कर देते हैं कि ये बदलाव हो गया वो हो गया, ऐसा नहीं है। जब तक आपका यूपी होमगार्ड की तरफ से आपका ऑफिशियली नोटिस जारी नहीं होगा शिक्षा योग्यता से लेकर, तब तक आप ये मान मान के चलिएगा कि आपका यहाँ पे बारहवीं पास कर दिया गया है। अभी ये सिर्फ ओनली टेंथ पास ही आप मान के चलिए, क्योंकि पिछली भर्ती जो 2004 में आई थी तो आपका ओनली टेंथ पास पे भरा गया था, तो अभी भी आप वही मान के चलिएगा, निराशिएगा मत, टेंशन मत लीजिएगा। जो भी अपडेट आता है ऑलरेडी हम आपको बता देते हैं। अभी आप टेंथ पास ही मान के चलिएगा, जब अपडेट आएगा तो ऑलरेडी हम आपको बता देंगे। एज आप बता दें आपको, आयु सीमा आपकी क्या होना चाहिए। जनरल की एज यहाँ पे अट्ठारह से चालीस साल अगर आपकी एज है तो आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, किसी प्रकार की आपको दिक्कत नहीं होगी, आपके डिस्ट्रिक्ट में ही आपकी ये जॉब रहेगी।
अब आगे आप ओबीसी हो तो आप यहाँ पे तीन साल की छूट भी ले सकते हो, प्लस आपका यहाँ पे तिरालीस साल हो जाएगा, अट्ठारह से तिरालीस साल, तीन साल प्लस करोगे चालीस में तो। और एससी और एसटी हो तो आप पैंतालीस साल तक यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, प्लस पाँच साल का आपको ये छूट मिलता है, वही हमने प्लस करके आपको यहाँ पे बता दिया। अच्छी खासी एज दी जा रही है, एज में आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। Form fees general OBC EWS मात्र आपका सौ रुपये फीस चार्ज पड़ेगा। एस सी एस टी का यहाँ पे कोई फीस चार्ज नहीं लिया जा रहा है, जैसे कि ऑफिशियली पिछला हम अपडेट आपको बता रहे हैं फीस वाला, जब नया अपडेट होगा तो होगा, लेकिन अभी आपका वही होगा। सैलरी आपका यहाँ पे पच्चीस हजार प्लस, पच्चीस हजार प्लस पर मंथ आपको दिया जाएगा, जो कि होमगार्ड को वर्तमान में मिल रहा है, वही सैलरी आपका यहाँ पर भी रहेगा। आगे चल के आपका तीस हजार तक लगभग आपका यहाँ पे सैलरी कर दिया जाएगा, जो कि अपडेट आया था, जो इससे पहले हमने वीडियो बना के बताया था, शिक्षा योग्यता से लेकर परिवर्तन किया जा रहा है। और प्लस आपका अब यूपी पुलिस कांस्टेबल की तरह होगा होमगार्ड की भर्ती, जो कि बताया गया था। अब इसका पुलिस अपडेट नहीं है, जब आएगा तो हम बता देंगे। कैसे होगा सिलेक्शन, इसमें पहले नंबर पर आपका रिटन एग्जाम कराया जाएगा, उसके बाद फिजिकल टेस्ट होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका यहाँ पे मेडिकल करा के फाइनल आपका यहाँ पे ज्वाइनिंग कर लिया जाएगा। ये आपको क्लियर हो गया। सिलेबस, सिलेबस आप पहले समझ लीजिए। यहाँ पे सिलेबस में आपका पहले नंबर पर हिंदी पूछा जाएगा, हिंदी से आपका 25 क्वेश्चन आएगा, नंबर ऑफ क्वेश्चन 25, क्योंकि अभी अपडेट नहीं है कि कितना कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा। सिलेबस आपका यही रहेगा, तैयारी जारी रखिएगा आप लोग, अगर आपको होमगार्ड में सिलेक्शन लेना है तो। नहीं दोबारा कब वैकेंसी आएगी कोई पता नहीं है। 2004 के बाद 2024 में डायरेक्ट वैकेंसी आई है। ये आपको क्लियर हो गया। हिंदी आपका यहाँ पे 25 क्वेश्चन मान के चलिएगा, और आपका मैथ्स से 25 क्वेश्चन, रीजनिंग से आपका 25, और जीके जीएस करंट अफेयर मिला के आपका यहाँ पे 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा। ऑल ओवर मिला के 100 क्वेश्चन, 100 नंबर का, दो घंटे लगभग आपको यहाँ पे टाइम दिया जाएगा पेपर को हल करने के लिए। अभी इसका हम इस प्रैक्टिस आपको बता रहे हैं, कोई कंफर्म नहीं बता रहे हैं। सिलेबस सेम रहेगा, नंबर ऑफ क्वेश्चन चेंज हो सकता है। ये आपको क्लियर हो गया। अब हाइट मेजरमेंट समझ लीजिए, कौन कौन फॉर्म भर सकता है। मेन पॉइंट आती है आपका हाइट कितना मांगा जाता है। तो हाइट आपका जो बताया जा रहा है कि पुलिस की तरह आपकी भर्ती कराई जाएगी, तो आपका एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर आपका यहाँ पे हाइट मांगा जाएगा। नहीं तो उससे पहले अपडेट जो, जो था एक सौ सड़सठ पॉइंट सेवन था। ये हाइट जो है मेल कैंडिडेट का है, पुरुषों के लिए। यहाँ पे जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एससी का हाइट है ये, और एसटी का यहाँ पे एक सौ बासठ पॉइंट, एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर आपका एसटी का हाइट लगेगा लड़कों के लिए। और चेस्ट आपको बता दें तो चेस्ट आपका यहाँ पे जो मांगा गया है अभी तक तो सतहत्तर से बयासी सेंटीमीटर आपका यहाँ पे चेस्ट होना चाहिए। और रनिंग जो आपको करना है, जो इससे पहले रनिंग हुआ था तो आपका 1500 मीटर रनिंग कराया गया था। एज वाइज आपको यहाँ पे टाइमिंग दिया जाता है, 1500 मीटर रनिंग होगा, 10 से 12 मिनट आपको यहाँ पे टाइमिंग दिया जाएगा, क्योंकि एज वाइज यहाँ पे टाइम दिया जाता है। कोई कोई बता रहा है आपको 5 किलोमीटर रनिंग होगा, लेकिन अभी 5 किलोमीटर का अपडेट नहीं है। पिछला अपडेट जो था 1500 मीटर का था। इसमें एज वाइज आपको टाइमिंग मिलेगा, टाइमिंग में दिक्कत मत लीजिएगा, नॉर्मल सा फिजिकल है, फिजिकल के लिए कोई टेंशन मत लीजिए, सिलेबस पे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा।
फीमेल की हाइट ऑल कैंडिडेट का एक सौ बावन सेंटीमीटर, फीमेल कैंडिडेट भी इस फॉर्म, इस भर्ती में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप S C S T female हो तो एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर आपका हाइट यहाँ पे मांगा गया है। ये आपको क्लियर हो गया। चेस्ट आपको बता दें तो यहाँ पे चेस्ट पहले आप समझ लीजिए। चेस्ट में जो आपका यहाँ पे बताया गया है, चेस्ट आपका यहाँ पे कुछ भी नहीं मांगा गया है, क्योंकि आप लोगों का डाउट था कि इसके जगह आपका वेट मांगा जाता है, तो वेट भी आपका यहाँ पे नहीं मांगा गया है। और यहाँ पे आपका 400 मीटर रनिंग कराया जाएगा, पिछला डेटा है, एज वाइज आपको यहाँ पे टाइमिंग दिया जाएगा। ये आपको क्लियर हो गया। अब आगे आप नोटिस देख लीजिए, जो कि नोटिस में आपका जो बताया गया है, साइड में शॉर्ट स्क्रीन लगा दे रहे हैं, इसे आप देख लीजिए। आप लोग ये भी देख ले होगे, कुछ वीडियो में देखे होगे। यहाँ पे दिया गया है, ये सिर्फ दिखाने का मतलब ये, इससे पहले तो हमने आपको दिखाई दिया, सिर्फ दिखाने का मतलब ये है कि जो नए कैंडिडेट हमसे जुड़ रहे हैं उनको भी पता होना चाहिए हाँ इसका अपडेट आया है, इसीलिए हम आपको दिखा रहे हैं। बयालीस हजार होगी होमगार्ड की भर्ती, जो कि साफ साफ बताया। सीएम ने होमगार्ड के आपदा मित्रों के रूप में तैनात किए गए नियमावली में किया बड़ा बदलाव और निर्देश भी दे दिया है। लखनऊ यहाँ पे दिया गया है, लखनऊ में होमगार्ड विभाग की समीक्षा बैठक करते हुए मुख्यमंत्री जी, आप देख सकते हो योगी मुख्यमंत्री जी यहाँ पे बैठे हैं। बयालीस हजार पदों पर होगी जल्द ही आपका होमगार्ड की भर्ती, जो कि आपका दो चरणों में होगी भर्ती। अब इसे से भी समझ लीजिए, दो चरणों में आपका यहाँ पे कराया जाएगा, जो कि साफ साफ आपका यहाँ पे बताया गया है। अभी आगे हम आप समझाएंगे इसके मतलब क्या होता है। दो चरण का मतलब जो होता है यही था आपका नोटिस में, और ज्यादा कुछ यहाँ पे खास नहीं लिखा गया है, सारा कुछ डेटा हम आगे बता रहे हैं। जब पूरा पढ़ के बताएंगे वीडियो वो लंबी हो जाएगी। मेन मेन हेडिंग हमने आपको बता दिया, टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर दिया, आप जाके वहां से इसे पढ़ सकते हो। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप जाके ज्वाइन करके वहां से इसे पढ़ लीजिएगा। हम सारा को प्रोसेस आगे बता रहे हैं। भाग ए का मतलब होता है पहली बार, टोटल तो आपका बयालीस हजार भर्ती निकाली जा रही है, लेकिन उसमें से इक्कीस हजार आपका पहली बार भर्ती कराया जाएगा। उसके बाद जब इक्कीस हजार आपका फाइनल कर लिया जाएगा तो आपका फिर इक्कीस हजार भर्ती निकाला जाएगा, फिर आपका यहाँ पे टोटल बयालीस हजार कंप्लीट कर लिया जाएगा। एक साथ आपका बयालीस हजार नहीं निकाला जा रहा है। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं मुझे नहीं पता, लेकिन आपका जो बताया गया, मुख्यमंत्री जी ने जो बताए हैं वही हम आपको यहाँ पे बता रहे हैं। पहले भाग में इक्कीस हजार सिलेक्शन होगा, फिर दूसरे भाग में इक्कीस हजार सिलेक्शन होगा। भर्ती अलग अलग प्रक्रिया से आपकी की जाएगी। आपको क्लियर कैसे होगी भर्ती, ऑलरेडी हमने आपको बता दिया। भर्ती से प्रक्रिया सब शुरू तक हमने आपको पूरा क्या क्या होगा पूरा यहाँ पे हमने ए टू जेड आपको हाई चेस्ट रनिंग वेट सारा कुछ डेटा हमने आपको बता दिया। क्या है भर्ती का प्रोसेस, भर्ती का प्रोसेस यही है, भाग ए पहले भर्ती होगा, भाग बी दूसरी बार भर्ती होगा। इक्कीस इक्कीस हजार में आपका यहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा। क्वालिफिकेशन हमने आपको ऑलरेडी वहाँ पे बता ही दिया, यह भी क्लियर हो गया। एज हमने आपको बता दिया, रनिंग कितना होगा ये भी बता दिया, हाइट कितना होगा ये भी बता दिया, कब नोटिस जारी होगा, कौन कौन ये फॉर्म भर सकता है, क्या है सिलेक्शन प्रोसेस ये भी हमने आपको बता दिया, पोस्ट भी आपको ऑलरेडी बता दिया। अब इसका फुल नोटिस कब देखने को आपको मिल सकता है। यूपी पुलिस का जैसे कि आप लोगों को पता होगा, यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम ऑलरेडी हो रहा है, उसका स्टार्ट भी हो चुका है, डेट भी निकल के आ चुकी है और ज़्यादा दिन नहीं हो रहा है, ज़्यादा दिन के आठ से दस दिन के अंदर आपका वहाँ पे कंप्लीट कर लिया जाएगा एग्जाम। उसके बाद तुरंत ही आपका यहाँ पे उसका तो फिजिकल टेस्ट हो, होगा, जब रिजल्ट जारी करेंगे उसका फिजिकल टेस्ट होगा, ये भी आपको क्लियर है। इसका नोटिफिकेशन आपको सितंबर तक, लास्ट सितंबर तक आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। लास्ट सितंबर तक आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन फुल देखने को मिल सकता है। और जहां तक मुझे लगता है इसका तुरंत ही अप्लाई होना शुरू हो जाएगा। ऑनलाइन मोड आपका अप्लाई होगा। डॉक्यूमेंट से रिलेटेड हम वीडियो बना देंगे कि क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट लगेगा, पहले से आप बनवा के रखिएगा, तैयारी अपनी जारी रखिएगा। ये था ऑल प्रोसेस, ऑलरेडी हमने आपको पूरा बता दिया। कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई दे देंगे। चैनल पर नए हो गए सब्सक्राइब जरूर करें।